तो क्याल चैले दूस्तों आगए को निक कमाल की डौ कांकरर वाली गेमपली वीडियो के साथ वापिस और जैसा कि आप लोग ने थमने लो टाइटल देख लिया होगा कि मैं रैंक पॉसिंग छोड़ रहा हूँ और क्यों छोड़ रहा हूँ क्या रीजन है इस सब सारी चीज मेरने वाला हो तो हम बतातों गिए रैंक पूस्च छोड़ क्यों रहा हूं तो आप अप लोग को जैसा पता होगा कि मैं मतलब क्यार वर्जन पर मतलब रैंक पूस्टार्ट किया था तो मुझे मतलब तो सिल्वर 5 से रेंग पुस्ट स्टार्ट करने को करना परा और सिल्वर 5 से लेके फिल गोल्ड प्लेटिनम डायमेड क्राउं तो प्राउं टू तक तो हम पुस्ट कर लिए थे अब उसके बाद क्या सीने की अब वीक मतलब जादा हो गया अब मतलब वीक 3 चल रहा आने को है तो अब लोभी क्या है कि लोभी काफी ज्यादा वी खा रही है तो प्लस मिल नहीं रहा है और जो भी अगर रैंक पुस करता है और कर भी रहा है भी तो उसको पता हुआ कि लोभी मेटर करती है मतलब आपको ज्यादा प्लस लेने को तो इसलिए हम छोड़त हैं और अब पता नहीं क्या सीने पपजी वालों पैस जब यह नया सीजन या अपडेट आने को था तो बोले थे कि हम कुछ चिप वगेरा लगा रहें जो की कभी निकाल भी ले रहे हो कभी मर भी जा रहे तो उसमें कोई दिक्कत नहीं होता क्योंकि वहां तक पहुंचते-पहुंचते हमारा प्लस हो जाता है लेकिन जब हैकर मार देता है जब हम एक दो इस टीम को मतलब वाइट करते हो उसके बाद आगे जाते तो भाई सब क्या ही इसलिए बुड़ा सा लगता है तो इसलिए मैं रैंक फूश चोड़ दिया हो और क्या ही गेंप्ले डाल वी इसलिए अब में गेंप्ले डाल भी नहीं रहू और आप वीडियो पर आते हो रैंक पूस्स मतलब कॉंक्र लोभी का गेंपले देखने और आपको वेकार सी लेगा पिछले मतलब अगले सीजन प्लेटिनम की आस पास जो कि एक दिन में हम रैंकिंग में आ जाएंगा और जहां तक मुझे लगता है कि एक हपते के अंदर अंदर हमारा सब्सक्राइब करके रख लो और अब मैं बात करने वाला हो कि जो यार जो बंदे का सपना होता है और लेकिन वह जा नहीं पाते हैं तो इसलिए मैं बोल रहा हो अगर उस वीडियो को देखने के बाद आप अगर कॉंकर नहीं जाते हो तो यार आपकी मर्जी है आप अगर चैनल को सब्सक्राइब करके रखे हो तो अनसब्सक्राइब कर देना या तो गाली दे सकते हो कमेंट में कोई उसके लिए मैं बुड़ा नहीं मा सब्सक्राइब करते हैं तो वह अपने एक्स्पीरियंस से बताते हैं क्योंकि उनके पास अच्छा डिवाइस होता है वाइफाई पर खेलते हैं तो सब आप नहीं मतलब कर पाते तो आप सोचते कि वहीं सब बंदे जा सकते तो ऐसी कोई बात नहीं है मैं जो आपको ट्रिक को मतलब यहां पर कि अगार आउना नहीं मतलब जो नोवो था और रिट्टरी वेस्ता तो काफी दूर था तो बंदे गाड़ी ले लेके मतलब आए जा रहे तें यहां पर अब इस गेम्प्ले में मतलब यह कि आप अगर बोलते हो कि आप अपना मतलब दिखाते हैं नहीं क कितना प्लस हो रहा तो यह सारी चीजे में इस वीडियों में दिखाने वाला हूँ और मेरे मतलब जो भी था इमेट उसके पास स्कोप नहीं था हम दुबारा थे नोगो तो फिलाल मेरे पास हील भी नहीं था तो मैं यहां पर हो जाता हूं नौक और अब देखो तो फिलाल य काफी कम था और हमारे पास उतना हीलिंग भी नहीं था तो अब यहां पर हम आगे जाई रहे होते तो यहां पर मतलब एक टीम हम पर रस करने वाली होती है गारी से तो अब देखो मतलब यहां से कैसे सर्वाइब करते और क्या ही पोजीशन लेते हैं और यहां से मतलब कि ज और भाई जिसको मतलब लग रहा होगा कि मैं जूट बोलड़ों की कैसे जा सकता है जी रोगी खीड़ी वाला तो बहुत इजी है तो आप एक बार कमेट करके ट्राइब कर सकते हो देखके कि मैं मतलब क्या बताता हूं आपको और पिछले सीजन के लिए आपको सीजन से तयारी करनी पड़ेगे तो जो भी इंट्रेस्टेड है कमेट कर सकता है तब ही मैं वीड़ों बनाऊंगा तो फिलाल तो यहां पर हम आ जाते और यहां पर थोड़ा रहत के सास लेते और अब देखो यहां पर जोन कितना छोटा है और यहां पर बस आप चाड़ा तरह बूम आप देखो और अब कैसे सर्वाइब करते हैं और जो अभी भी रैंक्पूस कर रहा है तो उसको कुछ फाइदा हो सकता है तो अब बस यहां पर मैं कुछ कहने वाला नहीं हो और देखो बस जोट अब दो पर एक बंदा था तो इस पर मैं सौट लेने की ट्राइकरता हूं लेकिन उगारी वारी फॉर के बैठ जाता है अब पता है नहीं कि मैं टीमेड बोलता है कि उसके जोन है कि नहीं तो हम छोड़ देते क्योंकि ज्यादा एफट भी नहीं लगाते है और वह काफी दूर भी था अब पर अब पर जोन है तो जोन है त्यां जोन है अब चारो तरब चेक करता था कि कोई बंदा ओपन में दीखे तो मैं आप एक निकाल सको और अगर आप पे कोई ट्रस करता है तो वह भी देखो आप आपको हैंडल करना पड़ेगा तब आपका पोजिशन अगर आप कहीं और फटीन होलड में कर पitले तो वहां पर रहो गहीं वरना बंदे रश्कर कि वह ले ले ते क्यूंकि अब जहां पर हम थे दो लास्ट तक यहीं पर जून बनने वाला क्या ही मतलब जोन हमारा किसमत किसमत जैसा था मतलब साथ क्या ही दे रहा था आप यहां पर गारी दिखाऊ और यहां पर बूम बाम भी हो रहा था तो फिलाल अब वो लोग इस मोख करते पहले अब देखो अब अब कि अब है कि अब है कि अब मैं पूरी तार में था कि अगर वह स्मोक कर रहे तो आएंगे सामने से तो मैं एक प्रीनेट कर देता हूँ अगर वह बंदे मतलब छुप छुप के आएंगे अगर इस मोख के थूरू तो मतलब एजली मर जाये लेकिन आप देखो मतलब इसके हम भी हो जाता हमारे साथ तो मैं जैसे ग्रेनेट करता हो गारी से रस करते तो आप यहां पर हम कैसे हैंडल करते फाइट अब देखना अब अब यहां पर अब यहां पर अब यहां पर देखना जो था उसको मेरे टीमेट ने नोक कर दिया और जो दूसरा बंदा था तो उसको मैं अराम से मार दिया और हम मेरे टीमेट के मतलब किल जादे थे और वो साइड मतलब दो तीन बहुत मार रखा था तो फिलाल उसका चालीस प्लस हो जाता और मेरा मतलब मेरा कितना होता है बस देखते जाओ चिकन निकालने पर और फाइनल सरकल था मतलब यह और जो में बस चार बंदे बचे थे तो एक बंदा है पर स्पोर्ट होता है जो कि गंसे में उसको नहीं मारा और मैं यहां पर ग्रेनेट ट्राइ करता हूँ लेकिन तब यह बंदा जो लैप साइड था उसको मार देता हो जैसे कि आपको धुआ दिख गया हुआ गारी के पीछे त तो ग्रेनेट भी नहीं जाता उतना दूर तो फिलालब जोन में एक बंदा था और हमारे पास हील नहीं था तो मैं बोलता है अपने टीमेट को की लूट पहले पीछे से तो लूट लेता है और मुझे थुरा हैल्थ वगेरा दे देता है ताकि मैं अबतलब अपना जो हैल् बैसा भी स्मोक में क्या ही मतलब मारा तो मज़ ही आगया और मेरा टीमेट की खुशी देखो मतलब पाच किल करने के बाद भी मतलब उसका अच्छा कासा प्लस हुआ और मैं आपको प्लस भी दिखाऊंगा तो आई होप सो वीडियो आपको पसंद आई होगी तो वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को एक लाइक कर देना और साथी चैनल पर पहली बार दो चैनल को भी सब्सक्राइब करके रख लो ताकि इसी तरह की इंट्रेस्टिंग वीडियो आपको देखने को मिलती रहा और कल से हम साथ गेम ले या तो मोंटाज वागेला पहली की तरह ड